आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के पहले चरण की अधिसूचना आज जारी की जाएगी। पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर का निधन, राजकीय शोक की घोषणा, श्री पर्रिकर का आज किया जाएगा अंतिम संस्कार। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री सहित सभी दलों के नेताओं ने श्री पर्रिकर के निधन पर शोक व्यक्त किया। और प्रदेश के संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी आज फेसबुक के जरिए मतदाताओं से करेंगे संवाद। और अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के पहले चरण की अधिसूचना आज जारी की जाएगी। इस चरण में 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के इक्यानवे संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान होगा। अधिसूचना जारी होने के साथ ही इन निर्वाचन क्षेत्रों के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। इस चरण के लिए नामांकन पत्र भरने की अंतिम तिथि 25 मार्च है। अगले दिन नामांकन पत्रों की जाँच की जाएगी और 28 मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। पहले चरण का मतदान 11 अप्रैल को होगा। इस चरण में आंध्र प्रदेश की सभी 25 और तेलंगाना की 17 लोकसभा सीटों के लिए भी वोट डाले जाएँगे। पहले चरण में जिन अन्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में मतदान कराया जाएगा, उनमें अरुणाचल प्रदेश की दो, असम की पांच, बिहार की चार, जम्मू कश्मीर की दो, महाराष्ट्र की सात, ओडिशा की चार, उत्तर प्रदेश की आठ, उत्तराखंड की पांच, पश्चिम बंगाल की दो सीटों सहित छत्तीसगढ़, मणिपुर, मिजोरम, सिक्किम, नागालैंड, त्रिपुरा, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की एक एक सीट शामिल हैं। इसी के साथ आज ही चार राज्यों के विधानसभा चुनाव की अधिसूचना भी जारी कर दी जाएगी। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर का कल शाम निधन हो गया। वे तिरसठ वर्ष के थे। चार बार के मुख्यमंत्री और पूर्व रक्षा मंत्री श्री पर्रिकर करीब एक वर्ष से अग्नाशय संबंधी बीमारी से जूझ रहे थे। श्री पर्रिकर का अंतिम संस्कार आज शाम राज्य के मिरामार में किया जाएगा। उनका पार्थिव शरीर आज सुबह साढ़े नौ बजे से दस बजे तक पंजिम स्थित भाजपा मुख्यालय में रखा जाएगा। इसके बाद उनका पार्थिव शरीर स्थानीय कला अकादमी ले जाया जाएगा, जहां आम लोग दिवंगत नेता को 11 बजे से शाम चार बजे तक अंतिम श्रद्धासुमन अर्पित कर सकेंगे। शव यात्रा शाम चार बजे शुरू होगी और शाम पांच बजे पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। श्री पर्रिकर के सम्मान में गोवा में 24 मार्च तक सात दिन के राजकीय शोक की घोषणा की गई है। इस दौरान पूरे राज्य में सभी इमारतों पर राष्ट्रीय ध्वज झुका रहेगा और कोई सरकारी समारोह आयोजित नहीं किया जाएगा। केंद्र ने भी श्री पर्रिकर के सम्मान में आज राष्ट्रीय शोक की घोषणा की है। इस दौरान राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियों में राष्ट्रीय ध्वज झुका रहेगा। गोवा के मुख्यमंत्री के निधन पर शोक व्यक्त करने के लिए आज सुबह केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक बुलाई गई है।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा अध्यक्ष अमित शाह, सूचना और प्रसारण मंत्री कर्नल राज्यवर्धन राठौड़, गोवा की राज्यपाल मृदुला सिन्हा और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी सहित अन्य नेताओं ने भी श्री पर्रिकर के निधन पर शोक व्यक्त किया है। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन का समाचार मिलते ही मध्यप्रदेश में भी शोक की लहर छा गई। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने श्री पर्रिकर के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह और नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने भी श्री पर्रिकर के निधन पर दुख जताते हुए उन्हें असाधारण नेता बताया। प्रदेश भारतीय जनता पार्टी ने आज के अपने सभी कार्यक्रम निरस्त कर दिए हैं। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS BHOPAL पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं। प्रदेश के संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अभिजीत अग्रवाल आज शाम पांच बजे फेसबुक लाइव के जरिए प्रदेश के मतदाताओं से संवाद करेंगे। इस दौरान श्री अग्रवाल भारत निर्वाचन आयोग द्वारा मतदाताओं की सुविधा के लिए किए जा रहे प्रयासों की जानकारी देंगे। वे निर्वाचन प्रक्रिया संबंधी प्रश्नों के जवाब भी देंगे। इसके लिए मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के फेसबुक page CEO MP elections पर कमेंट बॉक्स में जाकर प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दूसरी तरफ कल अनूपपुर में जिला निर्वाचन अधिकारी ने फेसबुक लाइव के जरिए जिले के मतदाताओं के प्रश्नों के जवाब दिए। इस दौरान उन्होंने मतदाताओं से शत प्रतिशत मतदान की अपील की। निर्वाचन आयोग ने मतदान से पहले के 48 घंटों के दौरान राजनीतिक दलों के चुनाव घोषणा पत्र जारी करने पर रोक लगा दी है। आयोग ने अब चुनाव घोषणा पत्र को आदर्श आचार संहिता का भाग बना दिया है। इसके लिए पार्टियों को चुनाव की घोषणा के बाद नियमों का पालन करना जरूरी है। संशोधित आदर्श आचार संहिता के अनुसार जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे की धारा 126 के अंतर्गत प्रतिबंधित अवधि के दौरान एक चरण के मतदान के चुनाव के लिए घोषणा पत्र जारी नहीं किया जा सकेगा। इसमें यह भी कहा गया है कि एक से अधिक चरण के मतदान की स्थिति में भी प्रतिबंधित अवधि के दौरान चुनाव घोषणा पत्र जारी नहीं किया जा सकेगा। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे की धारा 126 में ये स्पष्ट किया गया है कि मतदान से 48 घंटे पहले किसी भी प्रकार के चुनाव पर रोक लगी रहेगी। किसी भी प्रकार के चुनाव प्रचार पर रोक लगी रहेगी। आयोग के अनुसार ये प्रावधान आगामी सभी चुनावों के लिए आदर्श आचार संहिता का अंग रहेगा और इसे लागू किया जाएगा।
आज आयुध निर्माणी दिवस है। इस उपलक्ष्य में कल जबलपुर स्थित ऑर्डिनेंस फैक्ट्री खमरिया में बनने वाले बम और अन्य उत्पादों की प्रदर्शनी लगाई गई। इसमें थल, वायु और नौसेना के उत्पादों को रखा गया है। प्रदर्शनी का अवलोकन करने के लिए आए लोगों ने रक्षा उत्पादों को देखा और वहाँ पर मौजूद फैक्ट्री के लोगों से उनकी जानकारी ली। सेना से संबंधित साजो सामान को देखने के लिए बच्चे, युवा और महिलाओं के अलावा बुज़ुर्ग भी पहुँचे थे। सभी ने प्रदर्शनी में रखी युद्ध संबंधी सामग्री को देखने के बाद लॉन्चर और बाकी युद्धक सामग्री सहित सभी के बारे में जानकारी ली और जाना कि ये किस तरीके से काम किया करते हैं। फैक्ट्री की प्रदर्शनी और उत्पादों के संबंध में आयुध निर्माणी खमरिया के वरिष्ठ महाप्रबंधक ए के अग्रवाल ने बताया कि फैक्ट्री के पास करीब 2000 करोड़ का उत्पादन लक्ष्य है और अभी तक 1500 करोड़ से ऊपर का उत्पादन किया जा चुका है। इसके अलावा यहाँ पर फैक्ट्री कर्मचारियों द्वारा बनाए गए चित्रों की भी प्रदर्शनी लगाई गई है। प्रदेश के आदिवासी बहुल झाबुआ और अलीराजपुर जिलों में इन दिनों आदिवासियों के प्रमुख पर्व भगोरिया की धूम है। आदिवासी परंपरा के अनुसार ढोल मांदल की थाप पर नाचते गाते और सज संवर कर बड़ी तादाद में आदिवासी भगोरिया पर्व पर आयोजित मेले में पहुँच रहे हैं। मेले में झूले और चकरी का आनंद भी लिया जा रहा है। वहीं विभिन्न राजनीतिक दल भी इन हाट बाजारों में रंगारंग गैर निकाल रहे हैं। यहाँ जगह जगह पंच सरपंच और पटेलों का भी साफा बांधकर सम्मान किया जा रहा है। साथ ही निर्वाचन आयोग द्वारा भी जगह जगह ईवीएम मशीनों और वीवीपैट मशीनों के बारे में लोगों को जानकारी देकर मतदाताओं को अधिक से अधिक मतदान के लिए जागरूक किया जा रहा है। राष्ट्रीय रिकॉर्डधारी केटी इरफान जापान में एशियन रेस वॉकिंग चैंपियनशिप की 20 किलोमीटर स्पर्धा में चौथा स्थान हासिल करने के बाद अगले साल के ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले भारत के पहले एथलीट बन गए हैं। इरफान ने एक घंटा बीस मिनट सत्तावन सेकंड में यह स्पर्धा पूरी की और टोक्यो ओलंपिक के एक घंटा इक्कीस मिनट के क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड को हासिल किया। अन्य सभी एथलेटिक्स स्पर्धाओं के लिए ओलंपिक क्वालिफिकेशन की अवधि इस साल एक मई से शुरू होगी और अगले साल जून तक चलेगी। टोक्यो ओलंपिक के लिए अभी तक एथलेटिक्स से कोई अन्य भारतीय क्वालिफाई नहीं कर सका है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। खंडवा में ईवीएम से मॉकपोल आज किया जाएगा। उप जिला निर्वाचन अधिकारी डीके नागेंद्र ने मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से इस कार्यवाही के दौरान उपस्थित रहने की अपील की है। ग्वालियर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी अनुराग चौधरी ने ज़िले के सभी शस्त्र लाइसेंसधारियों से 25 मार्च तक अपने शस्त्र संबंधित पुलिस थानों में जमा कराने के निर्देश दिए हैं। गुना में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत कल पुलिस लाइन में ईवीएम और वीवीपैट मशीनों का प्रदर्शन और प्रशिक्षण दिया गया। दमोह में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत कल दोपहिया वाहन रैली निकाली गई, जिसे उप जिला निर्वाचन अधिकारी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। और रायसेन ज़िले के विधानसभा क्षेत्र उदयपुरा में चार मई से छह मई तक शुष्क दिवस घोषित किया गया है।
और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। लोकसभा चुनाव के पहले चरण की अधिसूचना आज जारी की जाएगी। पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर का निधन, राजकीय शोक की घोषणा। श्री पर्रिकर का आज किया जाएगा अंतिम संस्कार। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री सहित सभी दलों के नेताओं ने श्री पर्रिकर के निधन पर शोक व्यक्त किया। और प्रदेश के संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी आज फेसबुक के जरिए मतदाताओं से करेंगे संवाद। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।